हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush. और दोस्तों इस वीडियो के अंदर चर्चा करेंगे Adani power और Adani wilmar के शेयर के बारे में। आज दोनों स्टॉक्स दोस्तों आपको देखने को मिलेगा कि यहाँ पर थोड़े से प्रॉफिट बुकिंग करते हुए देखने को मिले। अब मार्केट दोस्तों अगर इतना गिरता हुआ देखने को मिलता है तो अनडाउटेडली देखिए तेज़ी की ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस नहीं होती है एंड ज़्यादा बड़ी प्रॉफिट बुकिंग भी आती हुई देखने को एज सच तो नहीं मिली है। थोड़ी बहुत मामूली सी प्रॉफिट बुकिंग जो है वो काउंटर के अंदर डेफिनेटली आज मार्क हुई है, बट ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात बड़ी नज़र नहीं आती है, राइट। अब दोस्तों अगर आप Adani power को देखेंगे तो डेफिनेटली बहुत बढ़िया मूव दिखाता हुआ देखने को मिला। एएसएम की लिस्ट में आ गया, उसके बावजूद आपको देखने को मिलेगा स्टॉक के अंदर एक बढ़िया तेजी हुई थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग के बाद। Adani wilmar कंपैरिजन में कह सकते हैं कि यहाँ अभी इतना बढ़िया करता हुआ देखने को नहीं मिल पा रहा है। लास्ट एक महीने में थोड़ा सा अंडर परफॉर्मर रहता हुआ देखने को मिला है, बट ठीक है। तो इस वीडियो में यही बात करेंगे कि क्या ये अभी मौका मिलता हुआ देखने को मिल रहा है, अगर कोई न्यूज़ होगी तो उसको भी कवर करेंगे। तो डेफिनेटली वीडियो इंपॉर्टेंट रहने वाला है, तो वीडियो को पूरा देखिएगा। दोस्तों चैनल से पहली बार अगर आप जुड़े हो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। सो फ्रेंड्स अब बात करें Adani wilmar के बारे में, तो देखिए आज भी आपको यहाँ पर गिरावट जो होती हुई देखने को मिली है वो डेफिनेटली इतनी ज़्यादा कोई खास बड़ी नहीं थी। 1.21% की गिरावट डेफिनेटली मार्क हुई है, बट याद रखिएगा आज निफ्टी जो था वो काफ़ी गिरता हुआ देखने को मिला, राइट। 200 पॉइंट से ज़्यादा की आपको निफ्टी के अंदर अगर गिरावट होती हुई देखने को मिलती है तो आप एक्सपेक्ट नहीं करते कि स्टॉक ज़्यादा तेज़ी दिखाएंगे। अपने आप को मेंटेन करके रखिए, वही बड़ी बात है, और वो करता हुआ देखने को मिला। लास्ट पाँच दिनों के अंदर अगर मैं आप सिनेरियो देखेंगे तो 1.53% की गिरावट होती हुई देखने को मिली है। सात सौ रुपये का जोन टच हुआ, बट वो टच होने के बाद ज़्यादा टिक नहीं पाया, गिरावट हो गई। लास्ट एक महीने में बहुत कम बार आप देखते हैं कि एक महीने के अंदर Adani wilmar के रिटर्न्स जो है वो नेगेटिव में हो, बट अभी ऐसा होता हुआ देखने को मिल रहा है। 3.67% आपको देखने को मिलेगा Adani wilmar का शेयर जो है वो अभी आपको डाउन चलता हुआ देखने को मिला है लास्ट एक महीने के अंदर। ज़रूरी बात क्या है इसके अंदर, अब यहाँ ये बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए जब से दोस्तों यहाँ पर Adani power, माफ करिएगा Adani wilmar, Adani wilmar कह सकते हैं कि दोस्तों यहाँ पर जिस प्रकार से कामकाज करता हुआ देखने को मिला है लास्ट जब से लिस्टिंग हुई है तब से दोस्तों यहाँ पर रिटर्न्स तो अनडाउटेडली मैसिव बनाया है इन्वेस्टर्स ने। Adani wilmar में रिटर्न्स बहुत बढ़िया बनते हुए देखने को मिले, लेकिन लास्ट छः महीने में या फिर अगर मैं कहता हूँ कि वाई टी डी, मतलब साल की शुरुआत से अगर आप देखेंगे जब ये स्टॉक लिस्ट हुआ तो एक बात आपने क्रूशियल नोट करी होगी कि जो तेज़ी थी वो वन साइडेड थी। ये जो यहाँ से तेज़ी होती हुई देखने को मिली ना दोस्तों, ये वन साइडेड थी। आज अगर आप देखेंगे तो क्या हो रहा है स्टॉक के अंदर, जो वन साइडेड तेज़ी थी देखिए उस पर थोड़ा सा ब्रेक लगा है। ब्रेक लगना क्या अच्छा है, तो डेफिनेटली अच्छा है। देखिए कभी भी अगर वन साइडेड तेज़ी होती हुई देखने को मिले, स्टॉक लगातार बढ़ता हुआ देखने को मिले, कोई प्रॉफिट बुकिंग आए ना, तो देखिए वो दिक्कत वाली बात हो जाती है। अभी एग्जैक्टली वही हो रहा है। नंबर्स अगर आप देखेंगे जो दो क्वार्टर्स के निकल के आए तो उसमें डेफिनेटली दोस्तों ग्रोथ जो क्वार्टर ऑन क्वार्टर तो देखने को मिली, बट सालाना ग्रोथ मिसिंग थी। तो एक फैक्टर मुझे ये लगता है।
तीसरी बात तीसरी बात दोस्तों जो इंपॉर्टेंट है कि सरकार जिस प्रकार से दोस्तों हाल फिलहाल में एडिबल ऑयल के ऊपर सख्त रही, उन्होंने एमआरपी कम करी, मुझे लगता है कि तेज़ी जाने का कारण सबसे बड़ा ये भी था कि एडिबल ऑयल की जो प्राइसेस थी उसमें आपको यहाँ पर सरकार ने कमी करी, तो एक सेंटीमेंट उधर भी थोड़ा सा यहाँ पर चेंज होता हुआ देखने को मिला। तो ये तीन मेन पॉइंट्स थे। बट क्या ये लेवल्स अब बाइंग के होंगे? तो मुझे लगता है कि डेफिनेटली Adani wilmar एक ऐसा स्टॉक है जिनको इन लेवल्स पर ज़रूर धीरे धीरे करके अक्यूमुलेट करना चाहिए। मैं ऐसा नहीं कहूँगा कि सारे पैसे अभी लगाने का मौका है, नहीं, हो सकता है कि थोड़ा बहुत यहाँ पे और गिर जाए, आपको 670 660 का मौका मिल जाए। अगर वो मौका मिलता है तो डेफिनेटली दोस्तों धीरे धीरे करके पैसा लगाइए, एक एसआईपी चालू करिए, मैं आपको ये कहूँगा। देखिए Adani wilmar ऐसा तो है नहीं कि यहाँ पे कंपनी ख़राब है, बहुत शानदार कंपनी आपको देखने को मिलती है। बेसिकली अपने आ, कह सकते हैं कि एडिबल ऑयल स्पेस में तो नंबर वन ही आपको ये देखने को मिलता है। एंड Adani wilmar का फॉर्चून जो ब्रांड है वो कितना ज़्यादा बिकता हुआ देखने को मिलता है। तो एक साफ साफ यही है कि कंपनी बढ़िया करती हुई देखने को मिलेगी over the period of time. अभी ज़रूर दोस्तों थोड़ा बहुत कंसोलिडेशन है, थोड़ा बहुत प्रॉफिट बुकिंग है, धीरे धीरे करके आपको जो शेयर्स है वो अक्यूमुलेट करने चाहिए। जैसे मैंने कहा कि एक सिस्टमैटिक प्लान है, तो एसआईपी ज़रूर दोस्तों यहाँ पर आप कर सकते हैं कि धीरे धीरे करके दोस्तों यहाँ पे एसआईपी कितने भी मंथली जो शेयर्स आपकी कैपेसिटी के ऊपर है वो कितने आप मंथली शेयर लीजिए और उस प्रकार से करिए आने वाले चार से पाँच साल के अंदर। I think ये चार से पाँच साल के अंदर मल्टी बैगर रिटर्न्स आपको डेफिनेटली डिलीवर करता हुआ देखने को मिलेगा अगर इसी प्रकार से कंपनी लगातार चलती रही तो। तो मेरी सलाह यही है। बात करें अगर कल के टारगेट्स की तो मुझे लगता है कि बाउंस बैक हो सकता है कि बनता हुआ देखने को मिले। हाँ, अगर ये कल शुरुआत में छः सौ सत्तर रुपये के नीचे खुलता है तो डेफिनेटली क्लोजली होगा वॉच करना। बट मुझे लगता है कि मार्केट्स जो है basically foreign markets, US markets में इतनी कोई बड़ी तेज़ी आती हुई देखने को नहीं मिल रही है, अभी भी गिरावट ही दिखा रही है, तो हो सकता है कि मार्केट्स थोड़ा बहुत कल भी प्रेशर में रहे और अगर रहते हैं तो डेफिनेटली यहाँ पर चांसेस बनेंगे खरीदारी करने के। अब बात करते हैं नेक्स्ट काउंटर के ऊपर इसी ग्रुप के Adani power. सो अब Adani power को देखेंगे तो आज कोशिश है कि स्टॉक ने देखिए प्लस में आने की, एक कोशिश ये, दूसरी कोशिश ये, तीसरी कोशिश ये। आज कोई बड़ी गिरावट आपको देखने को नहीं मिली, 1.49% की गिरावट मुझे लगता है कि बहुत कम गिरावट है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं होनी चाहिए, इतना कोई इन्वेस्टर्स को देखना नहीं चाहिए because लगातार अपर सर्किट लग रहे थे, राइट। सो अभी अगर आप देखेंगे तो दोस्तों इंपॉर्टेंट यही है कि Adani power मुझे लगता है कि लास्ट एक महीने के अंदर जिस प्रकार का मूव दिखाता हुआ देखने को मिला है, Adani power धीरे धीरे करके दोस्तों यहाँ पर फिर से उस जोन में आता हुआ देखने को मिल रहा है जहाँ पे ये साढ़े चार सौ के लेवल को अटेम्प्ट करता हुआ देखने को मिलेगा। बिल्कुल इंपॉर्टेंट क्या है कि दोस्तों यहाँ पर फोर थर्टी टू रुपीज़ का आपने हाई देखा है, लेकिन उसके बाद दिक्कत कहाँ आई? दिक्कत ये आई जब ये एएसएम की लिस्ट में आता हुआ देखने को मिल गया। देखिए एएसएम की लिस्ट में आना दोस्तों कोई ख़राब नहीं है, बट को जो स्टेजेस होती है उसमें दोस्तों एक दिक्कत आ जाती है। क्या दिक्कत है? क्योंकि जिस स्टेज में उसमें सबसे पहली बात तो इंट्राडे पे बैन आपको देखने को मिलता है, आप इंट्राडे नहीं कर सकते स्टॉक के अंदर, डिलीवरी आपको हंड्रेड परसेंट लेनी पड़ेगी, ये अपने आप में एक मेजर प्रॉब्लम है क्योंकि वॉल्यूम्स जो दोस्तों जो होती है वो डायरेक्ट कम हो जाती है।
डेफिनेटली वॉल्यूम्स कम हो गई ना, अब वॉल्यूम्स कम हो गई तो ये दिक्कत है। दूसरी बात यह कि देखिए बहुत ज़्यादा नज़र रहती है यहाँ पर एनईसी की, बीएसई की सबके ऊपर, क्योंकि सर्विलेंस चालू जाता है। यहाँ पर आपको नज़र आती हुई देखने को मिलती है, थोड़ी बहुत भी अगर तेज़ी करते हैं तो यहाँ पर जो एक्सचेंज होता है वो जवाब मांग लेता है कंपनी से कि आप क्यों इतना देखिए स्टॉक बढ़ता हुआ देखने को मिल रहा है। और जैसे ही दोस्तों जवाब मांगता है वो डेफिनेटली दोस्तों यहाँ पर थोड़ा बहुत प्रेशर में आ जाते हैं, बिकॉज अगर कंपनी कह देती है कि हमारे पास तो ऐसा कोई रिलेटेड न्यूज़ नहीं, क्यों बढ़ता हुआ देखने को मिल रहा है, और मोस्टली देखिए कंपनीज का ये जवाब निकल के आता है। जब भी दोस्तों जवाब निकल के आता है तो डेफिनेटली दिक्कत वाली बात तो आती है, फिर पता नहीं मार्केट में थोड़ा बहुत तो यहाँ पे कह सकते हैं कि देखिए जो मूव आता हुआ देखने को मिला वो बेसिक फंडामेंटल्स पे आया, बिकॉज जो फाइनेंशियल्स थे वो ऐसे चेंज होते हुए देखने को मिले, ड्रास्टिकल चेंज जिसको हम कहते हैं वो आया। 1618% कंपनी के नेट इनकम बढ़ रही है, नेट प्रॉफिट मार्जिन सात सात सौ बीस परसेंट बढ़ रहा है सालाना, ऑपरेटिंग इनकम 460% बढ़ रही है सालाना। ऐसे नंबर्स पेश करना मुझे लगता है कि बहुत ज़्यादा यहाँ पर अनबिलीवेबल है, राइट। इतने नंबर्स आते हुए देखने को मिले। नेट इनकम प्रॉफिट जो था वो 4780 करोड़ आ गया। सितंबर 2021 तक कंपनी 230 करोड़ के घाटे में थी, दिसंबर 2021 में 218 करोड़ के मुनाफे में आई, मार्च 2022 में 4650 करोड़ के मुनाफे में, और अब अगर आप देखेंगे 4780 करोड़ के मुनाफे में। तो जो मुनाफे का फिगर बढ़ता हुआ देखने को मिला वो डेफिनेटली देखिए सबसे बड़ा रीज़न था स्टॉक के एक मैसिव तेज़ी का यहाँ पे कारण था, क्योंकि जो सारी एंटिटीज़ है, जो सारी सब्सिडरीज है वो Adani power में डेफिनेटली अभी मिक्स हो चुकी है। पहले तो सब अलग अलग काम करते थे, बट अब Adani power एक होल हो गया है, तो उसके कारण दोस्तों जो नंबर्स थे उसमें आपको इतना बड़ा रिफ्लेक्शन आता हुआ देखने को मिला और मार्केट्स ने भी उसको बहुत पॉजिटिव वे में लिया और स्टॉक्स चलते हुए देखने को मिले। दूसरी बात क्या थी कि लगातार दोस्तों आपको देखने को मिलेगा जो एमएससीआई का इंक्लूजन हुआ, जो एमएससीआई का यहाँ पर आ, पैसा आता हुआ देखने को मिला, वो एक बड़ा कारण था। एफआईएस लगातार पोजीशन बनाते हुए देखने को मिल रहे हैं Adani ग्रुप ऑफ स्टॉक्स में। Adani power तो अनडाउटेडली बहुत बढ़िया किया। तो अब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन निकल के आता है कि इन लेवल्स पर क्या मौका बनता है बाइंग का। तो मैं आपको यही कहूँगा कि अगर आप एक इन्वेस्टर हैं तो थोड़ा सा वेट कर सकते हैं, बट एक ट्रेडर है तो आपके स्टॉप लॉस आपके पास होने चाहिए। चार सौ रुपये के नीचे अगर जाएगा तो दिक्कत बन सकती है, ज़रूर बाउंस बैक आता हुआ देखने को मिला है, बट 400 के नीचे जाता है तो दिक्कत बनती है, फिर लगातार थोड़ी बहुत गिरावट होती है। फिर अगर आप देखेंगे यहाँ पे स्टॉक ने जो लास्ट टाइम अपना सपोर्ट लिया 360 के करीबन, फिर स्टॉक वापस चला, तो वो एक दिक्कत आती हुई देखने को मिलती है। तो डेफिनेटली अगर आप इन्वेस्टर तो वेट कर सकते हैं, ट्रेडर है तो आपके स्टॉप लॉस आपके पास होने चाहिए। इंपॉर्टेंट है कि 400 का नीचे गिरावट बनती है। कल की अगर बात करूँ तो मुझे लगता है कि यहाँ पर स्टॉक अटेम्प्ट करेगा फिर से 410 412 के ऊपर जाने का, बट अगर नहीं हो पाता तो हो सकता है कि कल 400 के नीचे भी आपको वापस से जाता हुआ देखने को मिल जाए, थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुकिंग बन सकती है। और तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था। होप सो वीडियो बढ़िया लगा होगा, कैसा लगा कमेंट करके बताइएगा। Thank you friends watching this video.